तो हेलो दोस्तों, सिर्फ एक औरत के चक्कर में आपस में लड़ बैठे rohit sharma और hardikpandya, दुश्मनी में बदल दिया अपना भाई जैसा प्यारा रिश्ता। तो दोस्तों, rohit sharma और hardikpandya भारतीय टीम के दो सबसे अहम खिलाड़ी हैं। दोनों ने कई बार एक साथ मिलकर टीम को मुश्किल सिचुएशन से बाहर निकाला है, जिस वजह से सभी फैंस दोनों को भाई जैसा मानते हैं। लेकिन इन दिनों दोनों भाइयों का प्यारा रिश्ता दुश्मनी में बदल गया है। इसका कारण खेल में कोई प्रतिस्पर्धा नहीं बल्कि एक औरत है, जिसने इन दोनों खिलाड़ियों के राम लक्ष्मण जैसे रिश्ते को दुश्मनी में बदल दिया है। अक्सर हम जिस औरत की बात कर रहे हैं वह मुंबई इंडियंस की मालकिन नीता अंबानी है, जिन्होंने बीते कुछ सालों में कई बार ऐसा काम किया है जिससे rohit sharma और hardikpandya का भाईचारा दुश्मनी में बदल गया है। बता दें कि नीता अंबानी ipl franchise Mumbai Indians की मालकिन है और उन्हीं की वजह से आज हार्दिक और रोहित दोनों अलग अलग दिशा में जा रहे हैं। फैंस की माने तो आज के समय rohit sharma और hardikpandya में दुश्मनी का कारण नीता अंबानी है, क्योंकि 2021 ipl season की समाप्ति के बाद जब hardikpandya ने मुंबई इंडियंस की कप्तानी मांगी थी, तब उन्होंने rohit sharma की कप्तानी में मिल रही लगातार जीत के चलते hardikpandya को टीम से बाहर कर दिया था। और अब जब कप्तानी के मामले में rohit sharma flop हो रहे हैं तो उन्होंने एक बार फिर hardikpandya को मुंबई का हिस्सा बना दिया है और कप्तानी भी सौंप दी है, जिससे दोनों में दुश्मनी चरम सीमा पर पहुंच गई है। कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि अब रोहित और हार्दिक आपस में बात भी नहीं कर रहे हैं। हाल ही में मुंबई इंडियंस की फ्रेंचाइजी ने अपने सबसे सफल कप्तान rohit sharma को कप्तानी से हटाकर hardikpandya को कप्तानी सौंप दी है। मालूम हो कि rohit sharma ने साल 2013 सीजन में मुंबई की कमान संभाली थी और तब से अब तक उन्होंने 5 ipl trophy जीती हैं। वह एकमात्र ऐसे कप्तान हैं जिसने केवल 10 सालों में ही 5 ट्रॉफी जीती हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।